नमस्कार आप देख रहे हैं C.I.B. इंडिया नियोस शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला कुरावली थाना शेतर के ग्राम सिरसा की है जहां के रहने वाले प्रवेश कुमार के मकान के सामने बिजली के तार लगे हुए हैं जो धीले होने के कारण जरासी हवा में आपस में टकराते रहते हैं अचानक दोपर के समय बिजली का तार तूट कर परवेश कुमार कश्यप के मकान के सामने लगी भूसी की बुर्जी पर गिर गई तारों सोठी चिंगारी से बुर्जी में आग लग गई धिरे धिरे आग ने मकान पर रखे छप पर सामने बधी तीन भैसो को भी आग की आगोश में ले लिया जिससे वो गंभी रूप से घायल हो गई और भैसों ने वहीं तलब-तलब कर चान दे लिया इतना ही नहीं घर में रखे सभी सामान जलकर खाक हो गए आग बुझाने के लिए ग्रामिलों ने समस्री वल्वर डिजल पंप सेटों की मदद से आग पर काबू पाया मौके पर पहुँची पुलिस उचेतरी लेकपाल ने घटना में हुए नुकसान का जाजा लिया प्या ना में आपका इचा अच्छा उसके बाद उसमें फॉल्ट हो गया है तार में आग लग गई थी हाँ उससे क्या नुकसान हुआ आपका हमाइश चली गए हमाँ बहुत दूने किसनी कितनी बैस ती और कुछ भी बता रहे से पूलिस को सुचना दे़ी आपने ? अब का दा हुआ है अभी पहुंची नहीं है पूलिस से बुजाए आपने ? तेन समर्द चली है प्रुम्ग जी थाना छेत्री ग्राम सिरसा में एक आगजनी की घटना हुई है जिसमें तीन बेंसे जलकर मर गई है क्या मामला है पुरा मामला मैं तो मोजिद पहुच गया था वांपे बहुत दंभीर मामला इसमें उनका संतराम का कनेक्शन था उनकी केवल पड़ी थी कि एविल होने से आग लगी एक बजी में और तीन बजी जलकर खाग हो गई है और तीन वेंसे हैं उसमें प्रूंग जी लगवक कितने क्या नुकसान होगा लगवक लगवक ढाई तीन लाग का थाना पलेस मौके पहुंच चुकी है पहुंच चुकी है दमकल को खौंद लियाता है तो दमकल आके फिर के लिगें के तब तक गाहमालों ने आग बजा लिए